अनन्या, एक बात याद रखना, मैं पहला क्वेश्चन अभी बताने जा रहा हूँ। एफ ई पर plus three charge and I minus, यही है ना? ये तुम्हारे क्वेश्चन में सारी वैल्यूज दी हैं। एक बात याद रखो बाबू, मैंने तुमको पढ़ाया था E naught cell is equal to E cathode cathode minus E anode, याद रखना। इसमें क्या होता है? रिडक्शन, ठीक है बाबू, इस पे रिडक्शन होता है। इस पे क्या होता है? ऑक्सीडेशन, ठीक है। मेरी बातों को ध्यान देना, ठीक, इतना तक आपको क्लियर होगा। अगर जिस सेल का ये पॉजिटिव आ जाएगा वह रिएक्शन फिजिबल होगा। फिजिबल मतलब होता है कि रियल में रिएक्शन हो जाएगा, ठीक है। पहला रिएक्शन मैं उठाया हूँ F E three plus and I पे माइनस चार्ज। तो ये बताओ ये क्या करेगा इलेक्ट्रॉन, इसमें कौन ऑक्सीडेशन करेगा, क्या फॉर्मेशन होगा? देखो इस पे माइनस चार्ज है, ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा, क्योंकि लॉस करेगा तभी तो आई टू में बनेगा, और वो लॉस किया वाला इलेक्ट्रॉन ये गेन करेगा तो ये बन जाएगा F E two plus charge. अब ये समझ में नहीं आ रहा था, देखो बी आर पर माइनस चार्ज आता है तो वो एक इलेक्ट्रॉन लॉस करता है तभी तो बी आर बनता है और इलेक्ट्रॉन ऐसे चला जाता है। वैसे ही आई माइनस है, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा तो लॉस करेगा तो इस पर कौन सा चार्ज चलेगा? पॉजिटिव। अब पॉजिटिव निगेटिव मिलकर न्यूट्रल हो जाएगा तो यानी इस पर चार्ज खत्म हो जाएगा ओनली इलेक्ट्रॉन। तो आई इस फॉर्म में नहीं होता है, सिंगल के फॉर्म में, तो इसीलिए वन बाई टू यहाँ पर लगा दिया, यहाँ पर टू लगा दिया, तो इसीलिए ये बन गया। अब समझ में आया रिएक्शन कौन हुआ। तो इसने क्या किया है? लॉस किया है, और loss of electron is known as oxidation, यानी ये ऑक्सीडेशन किया है। और ये क्या किया है? गेन किया है। ध्यान से समझना, गेन किया है, गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी क्या किया है? ये रिडक्शन। समझ में आ गया? अब तो समझ में आ गया। यानी ये कैथोड पे कौन है? F E three plus F E two है। एनोड पे कौन है? आई माइनस आई टू है, याद रखना। यानी इस तरह वैल्यू रखो, यहाँ पर देखो F E three F E two की वैल्यू कितनी है? Zero plus zero point seven seven minus, देखो फार्मूला में माइनस होता है ना, अब इसकी वैल्यू कितनी है? माइनस आई टू की, यहाँ पर देखो आप देख सकते हो ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर वन होती है ना, इनमें से घटाओ आपको zero point seven seven, zero point five four और यहाँ पर वन है तो यहाँ पर कुछ नहीं होता तो वन ले लेते हैं। एक ये देगा तो कितना हो जाएगा? टेन, तो यहाँ पर नाइन बचा, सिक्स बचा, सिक्स में से दो गया, ये कितना बचा? दो, ये जीरो, यानी पॉजिटिव वैल्यू आ रही है कि नहीं, इसीलिए ये रिएक्शन क्या होगा, फिजिबल होगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर दूसरा क्वेश्चन इसी में का बता रहे हैं, आप अच्छे से समझिए। कहने का मतलब कि इलेक्ट्रिक क्या बोलते हैं, सेल पोटेंशियल्स पॉजिटिव आना चाहिए, यानी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो इसमें दी है और रिडक्शन पोटेंशियल। पहले तो आपको पहचानना होगा कि कौन एलिमेंट ऑक्सीडेशन कर रहा है कौन एलिमेंट। तो देखना जो निगेटिव चार्ज रहेगा ना वो हमेशा क्या करेगा, ऑक्सीडेशन करेगा। जो पॉजिटिव चार्ज रहेगा ना वो समझना हमेशा ऑक्सीडे रिडक्शन करेगा। ठीक है बाबू, तो समझ गए इतना। जिसका पॉजिटिव आएगी ये सेल सेल पोटेंशियल वही फिजिबल होगा। ठीक है।